चैप्टर को एक्सप्लेन करने से पहले मैं बता दूं, प्लस वन और प्लस टू के बायोलॉजी के सारे चैप्टर विद एक्सप्लेनेशन आपको इस चैनल पर मिलने वाले हैं। तो अगर आप नीट की प्रिपरेशन कर रहे हैं या बोर्ड्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो स्टार्ट करते हैं The living world से, जो कि हमारा फर्स्ट चैप्टर है क्लास इलेवेंथ का। तो यहाँ पे हमने बात की कि ये वीडियो नीट एस्पिरेंट्स के लिए भी है और boards students के लिए भी है। तो एक्सप्लेनेशन पर जाने से पहले हम क्या कर लेते हैं कि दोनों का Syllabus जान लेते हैं। जिनके पास नई NCERT है बहुत अच्छी बात है, लेकिन जिनके पास पुरानी NCERT है तो आप मार्क कर लीजिए कि हमें नीट में Three domains of life, taxonomical aids, botanical garden, museum, zoological parks, keys, monograph, flora, catalogues, ये सब नहीं पढ़ने हैं। और इस चैप्टर में एक टॉपिक ऐड हुआ है, उसका नाम है what is living. तो बोर्ड वालों, हमें एक एक्स्ट्रा चीज पढ़नी है आपके केस में, Three domains of life, जो कि हम सबसे लास्ट में कवर करने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं चैप्टर का एक्सप्लेनेशन। देखो यार, पहले चैप्टर के नेम को देखो, The living world. लिविंग का मतलब क्या होता है? जिसके अंदर life होती है। हाँ, तो एक ऐसा वर्ड जिसके अंदर life होती है, life नहीं लाइफ्स होती हैं, क्योंकि वर्ल्ड के अंदर बहुत सारी life है, एक ह्यूमन की ही life life नहीं है। एनिमल्स बहुत सारे हैं, बर्ड्स बहुत सारी हैं, बैक्टीरिया है, तो ये सब life है। जो life हम सबके अंदर है, अगर आपको कोई कहते हैं कि इसको डिफाइन करो तो आप कैसे डिफाइन करोगे? आप अपने अंदर फीचर देखोगे कि मैं बढ़ रहा हूँ, मेरे अंदर ग्रोथ हो रही है, ठीक है, मेरे अंदर मेटाबॉलिज्म हो रहा है, रेस्पिरेशन हो रहा है, डाइजेशन हो रहा है, ये सब चीजें एक लिविंग बीइंग करता है। आप यही सब की हेल्प से लिविंग बीइंग को डिफाइन करने की कोशिश करेंगे, राइट? सिंपल लैंग्वेज में बोले तो आप लिविंग बीइंग के फीचर नॉन लिविंग बीइंग से कंपेयर करेंगे, ठीक है। तो लिविंग बीइंग में फीचर्स कितने टाइप्स के होते हैं? तो फीचर्स दो टाइप्स के होते हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर और डिफाइनिंग फीचर्स। कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर्स में एक्सेप्शंस होते हैं, उनकी हेल्प से अगर हम एक लिविंग बीइंग को डिफाइन करेंगे तो फिर वो डेफिनेशन हमारी गलत भी हो सकती है। और डिफाइनिंग फीचर्स के पास कोई भी एक्सेप्शन नहीं होते हैं और इन्हीं की हेल्प से हम एक लिविंग बीइंग को डिफाइन करते हैं। तो अब हम उन फीचर्स को देखने वाले हैं और उनको डिटेल में पढ़ने वाले हैं, फिर पता लगाते हैं कि वो कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर है या फिर डिफाइनिंग फीचर है। पहला फीचर है हमारा ग्रोथ, फिर है रिप्रोडक्शन, फिर है मेटाबॉलिज्म और फिर हमें पढ़ना है सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन, लास्ट पढ़ना है कॉन्शियसनेस। सबसे पहला फीचर हमें पढ़ना है ग्रोथ। तो ग्रोथ कब होती है? जब साइज और मास इंक्रीज होता है तब ग्रोथ होती है, राइट। तो ग्रोथ कितने टाइप की होती है? एक्सट्रिंसिक ग्रोथ जो कि सिर्फ बाहर बाहर से होती है, ठीक है, ये अंदर से नहीं होती है, जैसे कि माउंटेन्स में होती है। और इंट्रिंसिक ग्रोथ जो कि अंदर से होती है। अगर हम बात करें लिविंग बीइंग की तो ऐसा तो है नहीं कि सिर्फ स्किन की ग्रोथ हो रही है। अगर स्किन की ग्रोथ होगी तो फिर बोन की भी ग्रोथ होगी, मसल्स की भी ग्रोथ होगी और जितने भी अंदर ऑर्गन्स हैं उन सब की भी ग्रोथ होगी।
ठीक है। लेकिन एक्सट्रिंसिक ग्रोथ में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, माउंटेन सिर्फ ऊपर ऊपर से बड़ा होता है, ठीक है, वो सिर्फ बाहर से ग्रोथ होती है। अब इंट्रिंसिक ग्रोथ भी दो टाइप्स की होती हैं। देखो, एक डिटर्मिनेट इंट्रिंसिक ग्रोथ और एक इनडिटर्मिनेट इंट्रिंसिक ग्रोथ। जैसे देखो, अगर हम अपनी हाइट के बारे में बात करें तो हमारी हाइट कुछ एज तक ही बढ़ती है, फिर उसके बाद हम वैसे ही रहते हैं, ठीक है। और अगर हम वही प्लांट्स की हाइट के बारे में बात करें तो फिर वो कितना बढ़ सकता है हमें पता नहीं होगा। तो जो प्लांट की हाइट होती है, प्लांट की जो ग्रोथ होती है, वो इनडिटर्मिनेट इंट्रिंसिक ग्रोथ होती है। और अगर हम ह्यूमन बींग्स की बात करें तो फिर डिटर्मिनेट इंट्रिंसिक ग्रोथ होती है। तो अभी आपने ग्रोथ पढ़ लिया है तो पता लगाओ कि जो ग्रोथ होता है वो कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है या फिर डिफाइनिंग फीचर होता है। यहाँ पर आपको साफ-साफ दिख रहा है कि माउंटेन्स में भी ग्रोथ होती है, मतलब कि नॉन लिविंग थिंग्स में भी ये चीज हो रही है, तो फिर ये डिफाइनिंग फीचर नहीं कहलाएगा, ये एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर है लिविंग बींग्स का। सेकेंड फीचर है हमारा रिप्रोडक्शन। जब नए इंडिविजुअल फॉर्म होते हैं, प्रोडक्शन होता है नए इंडिविजुअल्स का, तब वो प्रोसेस रिप्रोडक्शन कहलाता है। यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में रिप्रोडक्शन और ग्रोथ का मतलब एक ही होता है, क्योंकि यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म एक सेल से बने होते हैं। तो जब वो ग्रोथ करते हैं, मतलब एक से जब दो सेल बनता है तो रिप्रोडक्शन भी हो जाता है साथ में, क्योंकि एक ऑर्गेनिज्म से दो ऑर्गेनिज्म बन जाते हैं, ठीक है। नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म में रिप्रोडक्शन नहीं होता है, कुछ लिविंग बीइंग भी रिप्रोड्यूस नहीं कर पाते हैं, जैसे कि म्यूल्स हो गया। म्यूल्स क्या होता है, हॉर्स और डंकी मीट करते हैं तब म्यूल फॉर्म होता है। तो अगर म्यूल्स को बनाना है तो हॉर्स और डंकी के बीच में क्रॉस करवाना पड़ेगा, तभी एक म्यूल बन सकता है। म्यूल म्यूल से जब मीटिंग करेगा तब एक म्यूल फॉर्म नहीं होगा। और वर्कर बीज हो गई और कुछ स्टेराइल कपल्स हो गए, ठीक है। म्यूल यहाँ से हमें पता चलता है जो रिप्रोडक्शन होता है वो भी कैरेक्टरिस्टिक फीचर ही होता है लिविंग बींग्स का, क्योंकि सारे ऑर्गेनिज्म में रिप्रोडक्शन नहीं होता है। थर्ड फीचर है हमारा मेटाबॉलिज्म। जितने भी केमिकल रिएक्शंस हमारे बॉडी के अंदर हो रहे हैं उन्हीं को हम मेटाबॉलिज्म बोलते हैं। नॉन लिविंग बींग्स के अंदर मेटाबॉलिज्म नहीं होता है और सारे ही लिविंग बींग्स के अंदर मेटाबॉलिज्म होता है, फिर चाहे वो यूनिसेलुलर हो, मल्टीसेलुलर हो, प्रोकैरियोटिक हो, यूकैरियोटिक हो, ह्यूमन हो, एनिमल्स हो, सब में मेटाबॉलिज्म होता है। तो यहाँ से हम बता सकते हैं मेटाबॉलिज्म एक डिफाइनिंग फीचर है लिविंग बींग्स का। फोर्थ फीचर है हमारा सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन, मतलब कि कुछ लिविंग बींग्स या सारे लिविंग बींग्स सेल से बने होते हैं या नहीं बने होते हैं। तो आप क्लास एट से पढ़कर आ रहे हो, cell is the basic unit of life, cell is the structural and functional unit of life. Cell से ही हम पूरे पूरे बने हुए हैं, जिस तरीके से बिल्डिंग में ईंट होती है उसी तरीके से हम सेल से बने हुए हैं, ठीक है। ये आपको पता होगा, मुझे पता है। तो सारे ही लिविंग बींग्स सेल से बने हुए हैं और नॉन लिविंग बीइंग सेल से नहीं बने होते हैं, ठीक है।
तो यहाँ से हम बता सकते हैं कि जो सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन है वो भी एक डिफाइनिंग फीचर है लिविंग बीइंग्स का। फिफ्थ फीचर है हमारा कॉन्शियसनेस। तो कॉन्शियसनेस के लिए मैं एक टर्म आपको समझाना चाहूँगी, स्टिमुलाई क्या होता है। हमारे इन्वायरमेंट में जो भी चेंजेस आते हैं उसे हम स्टिमुलाई बोलते हैं। जैसे कि अगर आपके हाथ पर एक हॉट ऑब्जेक्ट टच होगा तो वो जो हॉट ऑब्जेक्ट है ना वो स्टिमुलाई है, और आपका हाथ पीछे होगा, ठीक है, वो जो आपका हाथ पीछे हो रहा है ये रिस्पॉन्ड है जो आपकी तरफ से लिया गया है, इसी को हम कॉन्शियसनेस बोलते हैं। कि हमारा हाथ हॉट ऑब्जेक्ट पर लगा तो हमारा हाथ तुरंत पीछे होगा। क्यों पीछे हुआ? क्योंकि हमारी स्किन सेंस कर पा रही है कि that object is very hot, ठीक है, इसी वजह से हमारा हाथ पीछे हो गया। अब ये सिर्फ ह्यूमंस में ही नहीं, एनिमल्स में भी होता है और प्लांट्स में भी होता है। आपने मिमोसा प्यूडिका, जिसे हम छुई मुई के नाम से जानते हैं, टच मी नॉट, उसके अंदर भी ये फीचर होता है। तो यहाँ से हम बता सकते हैं कि जो कॉन्शियसनेस है ये एक डिफाइनिंग फीचर है लिविंग बीइंग्स का, और एक ह्यूमन बीइंग ही ऐसा ऑर्गेनिज्म है जिसके अंदर सेल्फ कॉन्शियसनेस भी होती है। ओके, सारे ही फीचर्स पढ़ने के बाद अगर अब आपसे पूछे कोई what is living, तब आपका आंसर क्या होगा? हमारी डेफिनेशन ऐसी होनी चाहिए, living things are made up of cells, जो सेल से बने होते हैं, can respond to the stimuli, और स्टिमुलाई को रिस्पॉन्ड कर सकते हैं, मतलब कि कॉन्शियस हो सकते हैं, capable of carrying out various kind of cellular activities, और जितने भी सेल्स में एक्टिविटीज हो रही हैं वो भी उनके अंदर होनी चाहिए, मतलब कि मेटाबॉलिज्म होना चाहिए, ठीक है। ये बनती है हमारी लिविंग की डेफिनेशन। अब आप बोलोगे यहाँ पे ग्रोथ और रिप्रोडक्शन तो है ही नहीं। जो ग्रोथ है और रिप्रोडक्शन है, these are characteristics feature of living beings, ठीक है। अगर आप लिखना चाहते हो लिख सकते हो, लेकिन अगर आप अवॉइड करोगे तब आपकी डेफिनेशन ज्यादा अच्छे से अच्छी लगेगी। Diversity in the living, हमारे आसपास एक ही टाइप की लाइफ नहीं है कि हम ह्यूमंस ही हैं। अगर आप अपने आसपास देखोगे तो हमें काउ नजर आ जाती है, गोट नजर आ जाती है, डॉग नजर आ जाता है, कैट नजर आ जाती है और भी बहुत कुछ नजर आता है। अगर हम एकदम सुनसान इलाके में चले जाएं तो हमें प्लांट्स ही प्लांट्स नजर आ जाएंगे, ठीक है। जितने भी डिफरेंट टाइप के ऑर्गेनिज्म होते हैं उन्हें हम स्पीशीज बोलते हैं। जैसे कि अगर एक डॉग है, कैट है, तो ये दो अलग स्पीशीज हैं एनिमल्स की। भले ही उनका किंगडम एक है, एनिमल कहलाते हैं वो, लेकिन वो अलग स्पीशीज है। लायन, टाइगर, ये सब अलग अलग स्पीशीज हैं एनिमल्स की, ठीक है। अगर आप बात करें प्लांट्स में तो हिबिस्कस, रोज, ये अलग अलग स्पीशीज हैं प्लांट्स की, फ्लावर्स की, ठीक है। अभी तक नंबर ऑफ स्पीशीज जितनी भी डिस्क्राइब की गई हैं, जानी गई, वो 1.7 मिलियन से 1.8 मिलियन के करीब हैं। तो जान रहे हो, मतलब हमारी ह्यूमन की बात करें तो हमारी कितनी ज्यादा पॉपुलेशन है अर्थ पर, ठीक है। उसके बाद वी आर वन स्पीशीज, हम एक स्पीशीज है, ठीक है। उसी तरीके से स्पीशीज एक ही है और तो फिर आप जान सकते हो कितने ज्यादा ऑर्गेनिज्म हमारे अर्थ पर प्रेजेंट हैं जब 1.7 मिलियन से 1.8 मिलियन तक species अभी तक जानी जा चुकी हैं और बहुत species अभी तक हमें पता भी नहीं है, जिनका हम नाम जानते तक नहीं है। ये जो डिफरेंट टाइप्स ऑफ organism हैं जो हमारे अर्थ पर प्रेजेंट हैं, उन्हीं सबको जब हम मिला देते हैं तब हम इन्हें बोलते हैं Biodiversity. तो अभी हमने बात की इतनी ज़्यादा species हैं हमारे अर्थ पर, तो उन्हें बोलते हैं Biodiversity. और कुछ species तो हमें पता भी नहीं है। अगर हमें कोई नई species पता चल जाती है तो हम करते क्या हैं, तो उनका आइडेंटिफिकेशन होता है, classification होता है, nomenclature होता है और डॉक्यूमेंटेशन होता है। और इसी सब की स्टडी को हम Taxonomy बोलते हैं कि वो species है कैसी, उसको उसको पहले हम आइडेंटिफाई करेंगे, ठीक है। अगर कॉकरोच की फैमिली की है तो कॉकरोच की, रोज की फैमिली की है तो रोज की, ठीक है, क्लासिफाई करेंगे, फिर nomenclature उसको एक अच्छा सा नाम देंगे, फिर डॉक्यूमेंटेशन एक फाइल पे लगा देंगे कि हाँ अब हमारी लिस्ट में ये भी species आ चुकी है। Organisms को on the basis of their similarities और डिसिमिलरिटीज उनको अलग-अलग कैटेगरीज में डालना, उसी को हम classification बोलते हैं। और ये जो कैटेगरीज होती है इसको हम बायोलॉजी के टर्म में टैक्सा बोलते हैं, और अगर सिंगुलर में बोल रहे हैं तो टैक्सोन बोलेंगे, ठीक है। अगर सिस्टमेटिक्स की बात की जाए तो सिस्टम मतलब क्या होता है, एक सिस्टम में रखना अच्छे से लाइनिंग में। अगर, अगर आप अपनी सारी बुक्स टेबल पर रख रहे हो तो आप ये कोशिश करोगे कि मेरी बायोलॉजी की नोट्स, बायोलॉजी की बुक्स जितनी भी हैं वो एक साइड पर हो, केमिस्ट्री की एक साइड पर हो, फिजिक्स की एक साइड पे हो, राइट। क्यों? क्योंकि आप चाहते हो बायोलॉजी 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 एक तरफ हो, राइट। तो उसी तरीके से सिस्टम में रखना, Taxonomy को, Taxonomy और इवोल्यूशन को जब हम प्लस कर देते हैं तो सिस्टमेटिक्स बन जाता है। मतलब कि हम Taxonomy भी कर रहे हैं, उस species को आइडेंटिफाई कर रहे हैं, क्लासिफाई कर रहे हैं, नाम दे रहे हैं और डॉक्यूमेंटेशन भी कर रहे हैं, और उसके बाद उसका एवोल्यूशन भी जानने की कोशिश कर रहे हैं कि पहले इसकी तरह कोई organism होता था। जैसे कि अभी हमारा ह्यूमन बीइंग का एवोल्यूशन देखो तो कहा जाता है जो बंदर है वो हमारे पूर्वज हैं, ठीक है, कुछ ऐसे चेंजेस हुए, तो इसी को बोलते हैं सिस्टमेटिक्स की Taxonomy और एवोल्यूशन को साथ में लेकर चलना। I hope आपने Taxonomy भी समझ ली हो। Taxonomy, identification, classification, nomenclature और डॉक्यूमेंटेशन organism का करना, उसे हम Taxonomy बोलते हैं। Taxonomy और इवोल्यूशन को साथ में लेकर चलना, उसे हम सिस्टमेटिक्स बोलते हैं। एक organism को कैटेगरीज में डालना, टैक्सा में डालना on the basis of their similarities और डिसिमिलरिटीज, उसे हम classification बोलते हैं। तो अभी हमने देखा Taxonomy में हम करते हैं कैरेक्टराइजेशन, फिर करते हैं आइडेंटिफिकेशन, फिर करते हैं classification और उसके बाद बारी आती है nomenclature की। तो nomenclature का मतलब मैंने बताया नाम देना, तो ऐसा वैसा हम नाम नहीं देते थे चिंकी मिंकी, इसको हम बहुत ही अच्छा सा नाम देते हैं और ऐसा नाम देते हैं जो पूरे वर्ल्ड में इसी के नाम से जाना जाएगा। जैसे कि ह्यूमंस, हमारी बात करो, अभी आप हिंदी में बात करो तो मनुष्य बोलते हैं, उर्दू में बात करो तो इंसान बोलते हैं और इंग्लिश में बात करो तो ह्यूमन बोलते हैं। वर्ल्ड की अलग-अलग जगह इंसानों को अलग-अलग नाम से जाना जाता है, तो इससे अच्छा है कि हम एक ऐसा नाम रख दें कि पूरे वर्ल्ड में वो नाम फेमस हो जाए। इसी वजह से होमो सेपियंस एक ऐसा नाम है जो पूरे वर्ल्ड में ह्यूमन के लिए यूज किया जाता है और होमो सेपियंस को हम साइंटिफिक नेम भी बोलते हैं ह्यूमन बींग्स का। किसी भी साइंटिफिक नेम में दो कंपोनेंट्स होते हैं, इसी वजह से इस nomenclature को हम बाइनोमियल nomenclature बोलते हैं। पहला जो नेम होता है वो जेनेरिक नेम होता है, मतलब कि जीनस का। जीनस क्या होता है ये हम आगे देखेंगे। और जो सेकंड कंपोनेंट होता है वो species का नाम होता है। बोटेनिकल नेम्स जो होते हैं वो आईसीबीएन के रूल्स के अकॉर्डिंग नाम रखते हैं और जो जूलॉजिकल नेम्स होते हैं वो आईजेडसीएन के अकॉर्डिंग नेम्स रखते हैं। तो अब हम कुछ यूनिवर्सल रूल्स देखने वाले हैं बाइनोमियल nomenclature का, जो सभी ही कंट्रीज में पूरे वर्ल्ड में एक तरीके के होते हैं। जो स्पेसिफिक नेम होते हैं, स्पेसिफिक नेम मतलब scientific names, वो इटैलिक्स में लिखे जाते हैं। अगर हम इटैलिक्स में नहीं लिख सकते हैं तो उसके नीचे अंडरलाइन कर देते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। फर्स्ट वर्ड जो होता है वो जीनस का नेम होता है, सेकेंड वर्ड species का नेम होता है। जेनेरिक नेम जो होता है वो कैपिटल लेटर से स्टार्ट होता है, species नेम होता है वो स्मॉल लेटर से स्टार्ट होता है। साइंटिफिक नेम के आगे हम उनका भी नाम लिखते हैं जिसने उस species को नाम दे रखा हो। जैसे कि मैंगीफेरा इंडिका के आगे हम लिन लगाते हैं, मतलब कि लिनायस का शॉर्ट फॉर्म लगाते हैं, ठीक है। लिनायस ने ही मैंगीफेरा इंडिका मतलब नाम का साइंटिफिक नेम दिया था। अब देखो, जो साइंटिस्ट का नाम होता है वो इटैलिक्स में या फिर अंडरलाइन करके नहीं लिखा जाता है, क्योंकि वो साइंटिफिक नेम नहीं होता है। मतलब कि हम सिर्फ उसी पर अंडरलाइन या फिर उसी को इटैलिक्स में लिखते हैं जो कि हमारी मेन चीज है। जैसे कि मैंगीफेरा इंडिका को ही हम या फिर इटैलिक्स में लिखेंगे और या फिर अंडरलाइन करेंगे। अब हम पढ़ने वाले हैं Taxonomic hierarchy. हमने species को आइडेंटिफाई किया, फिर क्लासिफाई किया, उन ऑर्गेनिज्म को हमने कहाँ पर क्लासिफाई किया, कहाँ कहाँ पर रखा, ये सब हम जानते हैं Taxonomic hierarchy में। जैसे कि classification में हमने देखा था कि on the basis of similarities और डिसिमिलरिटीज अलग-अलग कैटेगरीज में डाला जाता है अलग-अलग organisms को, राइट। तो कैटेगरीज को हम टेक्सा के नाम से जानते हैं। तो बहुत सारे टेक्सा मिलके Taxonomic hierarchy बनाते हैं और ये जो टेक्सा होते हैं ये अलग-अलग रैंक होते हैं और ये एक यूनिट ऑफ classification होता है। जैसे कि अगर हम बात करें species की, तो species सबसे छोटा classification होता है, फिर उसके बाद जीनस आता है, फिर फैमिली आती है, फिर ऑर्डर, क्लास, फाइलम, डिवीजन जिसे हम बोलते हैं, फिर आता है किंगडम, सबसे बड़ा टैक्सॉन होता है।
अब हम पढ़ने वाले हैं species की। तो species एक इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म के ग्रुप होते हैं और इनके पास फंडामेंटल सिमिलरिटीज होती है, सबसे लोएस्ट टेक्सोन पे होता है। जैसे कि हमने बात की थी ह्यूमन की, वो चाहे अमेरिका का ह्यूमन हो या फिर इंडियन ह्यूमन हो, वो उसकी जो सिमिलरिटीज हैं वो एक ही रहेंगी, वो फंडामेंटल सिमिलर होंगे, ठीक है।
जब आप चैप्टर स्टार्ट करते हैं तो उसके साइड पेज पे एक बायोलॉजिस्ट का इंट्रोडक्शन लिखा हुआ है, तो उनके बारे में हम थोड़ा बहुत जान लेते हैं। इनके बारे में हमें क्यों जानना है? क्योंकि इन्होंने सबसे ज़्यादा एक्सेप्टेड species की डेफिनेशन दी थी, जो आज भी लोग species को उसी तरीके से डिफाइन करते हैं। तो इनकी पैदाइश 5 जुलाई 1904 कैप्टन जर्मनी में हुई थी। इन्हें ट्वेंटीथ सेंचुरी का डार्विन भी कहा जाता है और अपने 80 ईयर के करियर में इन्होंने Taxonomy, ज्योग्राफी, एवोल्यूशन, सिस्टमेटिक्स और हिस्ट्री, फिलोसॉफी ऑफ बायोलॉजी के ऊपर ज़्यादा ध्यान दिया था। और Ernst mayr जी को बहुत सारे प्राइजेस भी मिले हुए हैं, जैसे कि Balzan prize in 1983, international prize for biology in 1994, Crafoord prize in 1999 और ये तीन प्राइज़ बायोलॉजी का ट्रिपल क्राउन होता है। और 100 एज में इनकी डेथ हो गई थी 2004 में। तो जो वाइडली एक्सेप्टेड species की डेफिनेशन है वो Ernst mayr जी ने दी थी 1942 में। इन्होंने कुछ ऐसे डिफाइन किया था Biological species को कि ये ग्रुप होते हैं नेचुरल पॉपुलेशंस के, जैसे कि अभी आप हॉर्स को देख लो, उनके अंदर फंडामेंटल सिमिलरिटीज़ होगी और ये एक species आपस में इंटरब्रीड कर सकते हैं, मतलब कि आपस में रिप्रोडक्शन का प्रोसेस कर सकते हैं। उसके बाद जो उनके बेबी फॉर्म होते हैं वो भी रिप्रोडक्शन कर सकते हैं, मतलब कि फर्टाइल बेबीज फॉर्म हो, होंगे, ठीक है। और वहीं पे अगर हम डिफरेंट species का क्रॉस करवाते हैं तब हमें ऐसी ऑफस्प्रिंग मिलेगी जो रिप्रोडक्शन नहीं कर सकती है, जिसे हम हाइब्रिड species बोलते हैं। जैसे कि म्यूल्स, जब एक हॉर्स और डंकी क्रॉस करते हैं तब म्यूल फॉर्म होता है।
अभी आप बात करो पैंथरा लियो लॉयन की, तो फिर वो एक तरह दिखते हैं। पैंथरा टाइग्रिस, टाइगर की बात करो तो फिर वो एक तरह दिखते हैं। तो ये जो लियो, टाइग्रिस, पार्थस, ये सब क्या है? ये सब species है, ठीक है। अगर हम वही जीनस की बात करें तो बहुत सारे species को जब हम इकट्ठे करके जीनस में रख देते हैं उन्हें हम जीनस बोलते हैं। जैसे कि पैंथरा लियो, पैंथरा टाइग्रिस और पैंथरा पार्थस, ये तीनों ही species लियो, टाइग्रिस, पार्थस को जब हम एक साथ रख देते हैं तो बच जाता है हमारा जीनस that is Panthera, ठीक है। ट्यूब्रोसम नाइग्रम species को जब हम एक साथ लिख देते हैं तब हमारा बन जाता है एक जीनस that is Solanum, ठीक है। तो species में हमारी बहुत ज्यादा सिमिलरिटीज होती हैं, लेकिन जीनस में थोड़ी सी कम हो जाती है। जैसे जैसे हम species से किंगडम तक बढ़ेंगे तब तक ना जो सिमिलरिटीज हैं वो कम होती चली जाएंगी। तो species में सबसे ज्यादा सिमिलरिटीज होती हैं।
अब हम फैमिली पढ़ने वाले हैं, तो जब जब हम बहुत सारे जीनस को ग्रुप में ले आते हैं उसी को हम फैमिली बोलते हैं। जैसे कि फैमिली फेलिडी, जब हम बिल्ली की जीनस को ले आते हैं, जब हम कैट के जीनस को और टाइगर के जीनस को ऐड कर देते हैं तब हमारी फैमिली फेलिडी बन जाती है। फैमिली सोलानेसी, ये genus Solanum, genus Petunia, genus Datura को जब ऐड कर दिया जाता है तब हमारी ये फैमिली बन जाती है। जब हम फैमिलीज को ऐड करते हैं तब हमारा ऑर्डर बन जाता है। ऑर्डर कार्निवोरा, जब फैमिली फेलिडी और फैमिली कैनिडी ऐड करते हैं तब हमारा ऑर्डर कार्निवोरा बन जाता है।
जब हम फैमिली कॉन्वॉल्वुलेसी और फैमिली सोलेनेसी को ऐड करते हैं तब हमारा ऑर्डर पॉलीमोनियल्स बन जाता है।
अब हम बात करते हैं क्लासेस की, तो जब ऑर्डर बहुत ज्यादा मिलते हैं तब हमारा क्लास बनता है। जैसे कि ऑर्डर सेपेंडेल्स और ऑर्डर यूटिकेल्स ऐड करते हैं तब डाइकोटिलेडन्स क्लास बन जाता है। तो ऑर्डर प्राइमेटा और ऑर्डर कार्निवोरा के मिलने से मैमेलिया क्लास बन जाती है। वहीं अगर डिवीजन और फाइलम की बात करें तो जो फाइलम वर्ड है ये एनिमल्स के लिए यूज किया जा रहा है। अगर हम एनिमल्स की classification देखेंगे तो वहां पर फाइलम वर्ड यूज किया जाएगा और डिवीजन प्लांट्स के लिए यूज होता है। जैसे फाइलम कॉर्डाटा में class Amphibia, class Reptilia, class Aves और क्लास मैमेलिया आ जाती हैं। ठीक है, डिवीजन एंजियोस्पर्म में क्लास मोनोकोटिलेडन्स और क्लास डाइकोटिलेडन्स आ जाते हैं। और किंगडम में जब हम फाइलम और डिवीजन को ऐड कर देते हैं तब हमारा बन जाता है किंगडम। मतलब सारे ही फाइलम और डिवीजन को इकट्ठा कर देते हैं तब हमारा किंगडम बन जाता है। और इसमें बहुत ही कम सिमिलरिटीज होगी। जैसे कि अगर हम ह्यूमन की बात करें और डॉग में बात करें तो, तो बहुत ही कम हमारे अंदर सिमिलरिटीज होगी, लेकिन हम एक ही किंगडम के हैं, that is animalia. ठीक है, ये हाईएस्ट कैटेगरी होती है, मतलब कि हाईएस्ट टेक्सोन इसे माना जाता है। अभी हम बात करें डिवीजन एंजियोस्पर्म और डिवीजन जिम्नोस्पर्म को ऐड कर दिया जाए तो हमारा किंगडम प्लांटे रेडी हो जाता है। फाइलम कॉर्डाटा, फाइलम आर्थ्रोपोडा को जब हम ऐड कर देते हैं तो किंगडम एनिमेलिया हमारा बन जाता है।
जो टेबल है organism with their taxonomic categories table 1.1, ये सबको लर्न होनी चाहिए, स्पेशली नीट एस्पिरेंट्स को। तो एक एग्जाम्पल के थ्रू हम इसको अच्छे से समझ लेते हैं। जैसे कि फर्स्ट पे लिखा हुआ है कॉमन नेम, मैन आदमी का, फिर बायोलॉजिकल नेम आदमी का होता है मतलब ह्यूमन का, होमोसेपियंस, फिर जीनस होता है ह्यूमंस का होमो, फैमिली होती है होमिनिडी, ऑर्डर होता है प्राइमेटा, क्लास होती है मेमेलिया और फाइलम डिवीजन आप बोल सकते हैं होता है कॉर्डाटा। ठीक है, तो आपको ये पूरे अच्छे से लर्न होना चाहिए कि हाउस फ्लाई, मैंगो, वीट का biological name, genus, family, order, class, phylum.
अब हम जो टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं वो सिर्फ boards students के लिए है, तो अगर आप एक नीट एस्पिरेंट है तो यहाँ से जा सकते हैं। तो Three domains of life, अब कार्ल वूस ने 1990 में on the basis of genetic analysis उन्होंने Three domains of life दी, मतलब एक classification दी organism की। पहले क्या था, बहुत पहले सिर्फ दो ही classification थी, किंगडम प्लांटे और किंगडम एनिमेलिया। फिर उसके बाद आया थ्री किंगडम classification, जिसके अंदर kingdom Plantae, kingdom Animalia, kingdom Fungi थी। फिर उसके बाद आया फाइव किंगडम classification, जिसके अंदर kingdom Monera, kingdom Protista, kingdom Animalia, kingdom Fungi, kingdom Plantae थे, ठीक है। लेकिन इन्होंने जब देखा कि जो फाइव किंगडम classification है उसमें मोनेरा में सारे ही बैक्टीरिया को ऐड किया गया है, और उनका जो मतलब था वो ये था कि जो आर्किया बैक्टीरिया होती हैं और जो you bacteria होती हैं उनके सेल में काफी ज्यादा डिफरेंस होता है, उनके आरएनए में काफी ज्यादा डिफरेंस होता है, तभी इन्होंने Three domains of life दिया है। डोमेन का मतलब होता है जिसके अंदर हम किंगडम को भी रख सकते हैं, मतलब कि हाईएस्ट से हाईएस्ट कैटेगरी मानी जाती है Taxonomy की, ठीक है। तो यहाँ पे थ्री classification इन्होंने दिया था, आर्किया डोमेन, बैक्टीरिया डोमेन और यूकैरिया डोमेन। आर्किया डोमेन में आर्किया बैक्टीरिया का किंगडम आ जाता था जो कि यूनिसेलुलर था, प्रोकैरियोटिक था, ऑक्सीजन की कोई भी जरूरत नहीं थी, जैसे कि मेथेनोजेंस, थर्मोफाइल्स, हेलोफाइल्स। मेथेनोजेंस जो कि मीथेन में रहते हैं, थर्मोफाइल्स जो बहुत ज्यादा टेम्परेचर्स में रहते हैं, हेलोफाइल्स जो कि सॉल्ट में रहना प्रेफर करते हैं। बैक्टीरिया डोमेन में you bacteria आ जाती थी जो कि यूनिसेलुलर होती थी, प्रोकैरियोटिक होती थी और ऑक्सीजन की भी उन्हें जरूरत होती थी, जैसे कि साइनोबैक्टीरिया जिसे हम ब्लू ग्रीन एल्गी के नाम से जानते हैं। यूकैरिया डोमेन में उन्होंने सारे ही organism को रख दिया जो कि यूकैरियोटिक organism थे, जैसे कि kingdom Protista, kingdom Fungi, kingdom Plantae, kingdom Animalia, ये सारे ही किंगडम को रख दिया। हालांकि हमें डिटेल में पढ़ना है फाइव किंगडम classification जो कि नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ना है बायोलॉजिकल classification में, लेकिन आपको ये भी जानना जरूरी था, ठीक है। तो वो हाँ भाई, हमारा चैप्टर खत्म हो गया है। I hope आपको एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा हो। कम से कम टाइम में मैंने करवाने की कोशिश की है, और अगर अच्छा लगा होगा तो फिर एक कमेंट कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, आपकी मर्जी। और नेक्स्ट चैप्टर भी कमेंट कर सकते हैं कि आपको नेक्स्ट चैप्टर कौन सा चाहिए।